जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कर्क राशि 2023 राशिफल बताने वाले हैं। कर्क राशि वालों के लिए 2023 कैसा रहेगा, साथ ही संतान प्राप्ति के योग कब बन रहे हैं, कौन से महीने में आपको गुड न्यूज़ मिलने के योग बने हुए हैं और क्या उपाय करना चाहिए उसकी संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों 2023 में देखिए कई सारे ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, कई बदलाव होने वाले हैं, क्योंकि 17 जनवरी को शनिदेव मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और 21 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति अपनी मीन राशि को छोड़कर मेष राशि में गोचर करेंगे और वहीं पर राहु 30 अक्टूबर को देखिए मेष राशि को छोड़कर मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो कई सारे बदलाव होने वाले हैं और कर्क राशि वालों के लिए 2023 बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है, क्योंकि आपके भाग्य स्थान में देवगुरु बृहस्पति हैं, आपके भाग्य का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। अगर लंबे समय से देखिए आप कर्जे से परेशान चल रहे हैं तो कर्जे से मुक्ति मिलेगी, भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, क्योंकि आपके भाग्य स्थान में देवगुरु बृहस्पति हैं और साथ ही आपके करियर में बदलाव आने के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। दोस्तों, संतान पक्ष की तरफ से आपके लिए ये साल बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है, क्योंकि 2023 में स्टार्टिंग के मंथ में यानी जनवरी फरवरी में आपको बहुत ही श्रेष्ठ संतान सुख के योग बने हुए हैं और उसके बाद अप्रैल के बाद आपको बहुत अच्छे और प्रबल मतलब संतान सुख के योग बन रहे हैं। अगर कर्क राशि के जातक देखिए संतान की प्लानिंग कर रहे हैं तो अप्रैल के बाद का समय आपके लिए बहुत ही प्रबल संतान सुख का योग बना रहा है। अगर आप पुत्र की इच्छा रखते हैं तो सम दिन के साथ सम तिथि का प्रयोग अवश्य ही करें। इसके अलावा भी दोस्तों देखिए मई, जून और जुलाई ये तीन महीने आपके लिए बहुत ही शेष रहने वाले हैं। करियर में बदलाव आने के, प्रमोशन आने के बहुत अच्छे योग बने हैं। साथ ही आपको घर परिवार में कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। संतान पक्ष की तरफ से भी आपको कोई गुड न्यूज़ मिलने के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। दोस्तों उसके बाद अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के महीने में अगर आपका जो आर्थिक मतलब क्षेत्र है वो मजबूत होगा। अगर आप कोई ऑनलाइन काम करते हैं, ऑनलाइन से संबंधित आपको प्रॉफिट मिलने के बहुत अच्छे यानी लाभ मिलने के बहुत अच्छे योग बने हैं। अगर आप कोई भी ऑनलाइन बिजनेस करते हैं तो उसमें आपको बहुत श्रेष्ठ लाभ होने के योग बने हैं। इसके अलावा भी दोस्तों देखिए कर्क राशि वालों को 2023 में शनि की ढैया स्टार्ट हो रही है यानी शुरू होगी, लेकिन अगर शनिदेव आपकी कुंडली में अच्छे स्थान में बैठे हुए हैं, अच्छी उनकी दृष्टि है, मित्र स्थान में है, तो आपके लिए शनिदेव बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाले हैं। करियर में तरक्की के बहुत अच्छे आपके योग बनेंगे। शनि की ढैया आपको परेशान नहीं करेगी। साथ ही दोस्तों कौन से महीने में कर्क राशि वालों को थोड़ी सी सावधानी रखनी पड़ेगी अपने स्वास्थ्य को लेकर, या आपको मतलब पेट या घुटने से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, वो है मार्च, अप्रैल और उसके बाद नवंबर और दिसंबर के महीने में थोड़ा सा सावधानी अवश्य रखें अपने स्वास्थ्य को लेकर।
कुल मिलाकर 2023 में कर्क राशि वालों के लिए देखिए संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बने हुए। जो भी दंपति देखिए संतान की प्लानिंग कर रहे हैं तो निश्चित ही उनको संतान सुख प्राप्त होगा। साथ ही कर्क राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? दोस्तों, कर्क राशि वालों को ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना चाहिए। साथ ही चंद्रमा के बीज मंत्र का जाप करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा और हनुमान चालीसा का पाठ करें या हनुमान जी का पूजन करना आपके लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। दोस्तों, ये हमने कर्क राशि 2023 का राशिफल बताया है। अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। आप सभी को जय श्री कृष्ण।